हेलो फ्रेंड्स बेलकम बैक तु माई यूटूब चैनल फ्रेंड्स बता दे कि हैदराबाद में खेले गए तीसरे टी 20 मैच में टीम इंडिया ने छे बिकर से जीत दर्ज कर लिए है इसी के साथ भारत ने अश्टेलिया को तीन मैचों की टी 20 स्रीज में दो एक से हरा दे है तीसरे मैच में भारत को जीत के लिए 187 रनों का लच्छ मिला था जिसे टीम इंडिया ने चार बिकर खोकर हासिल कर लिया है अश्टेलिया की ओर से इस मैच में टीम डेविट ने सिर्फ 27 बाल में 54 रनों की पारी खेली थी जिसमें 4 छक्के सामिल रहे हैं उनके अलावा कै सेमरून गिरीन ने सिर्फ 21 बाल में 52 रनों की पारी खेली थी अश्टेलिया को तेज शुरुवात मिली थी लेकिन उसके पारी बीच में कुछ वक्त के लिए लड़ खड़ा गई थी भारत और आश्टेलिया के बीच सिरीज अभी एक-एक से बराबर पर थी और वहीं दोस बता दे कि तिसरे टीट्यून टी में अश्टेलिया ने भारत के सामने 187 रनों का लच्छ रखा था जबाभ में भाथ्य टीम इंडिया ने 19.5 और में 4 बिच्ट गवा कर लच्छ हासिल कर लिया है इसी के साथ भारत ने अश्टेलिया को छे बिकट से हरा दिया है रोमा चक एक मुकाबले में भारत को आखरी ओबर में 11 रणों की जरूरत थी तब बिराट कोली और हार्दिक पांडिया किरिट पर थे डैनियल सम्स गेदबाजी कर रहे थे पहली गेद पर कोली ने छक्का लगाया था हाला कि इसी अगली गेद की हिम पर ही कोली फिंच के कैच में हाथ थमा बैठे थे तीसरी गेद पर दिनेस कार्थिक ने एक रन लिया आखरी तीन गेदों पर भारत को चार रनों की जरूरत थी वहीं चोथे गेद पर हार्दिक कोई रन नहीं बना पाये थे लेकिन पांच में गेद पर सम्स ने वाइट यार कर फैकनी की कोशिश की लेकिन हार्दिक के बल्ले से लगकर थड मैन पर छार रन की लिये चली गई थी इसी तरह भारत ने एक गेद रहते जीत हासिल कर ली है इसी जीत के साथ भारत ने तीन मैचों की T20 स्रीच को एक से एक दो से जीत लिआ है अस्टेलिया ने पहले T20 और भारत ने दूसरे T20 को अपने नाम किया था तीसरे टीटुएंटी में अस्टेलिया ने भारत को 187 रनों का लच्छ रखा था। दोस्तों बता दे की कैमरान गिरिन ने 21 गेदों में बावर रन बना थे और वह वहीं दोस्तों बता दे की भारत्य टीम अपने घर में नो साल बाद अस्टेलिया को T20 स्रीज में हराने में कामियाब हो पाई है और अस्टेलिया को 2013 के बाद से T20 स्रीज में नहीं हरा सकी थी 2007 और 2013 में उसने एक-एक मैचो की सिरीज को अपने नाम किया था अब टीम इंडिया नो साल में पहली बार कंगारुओं को अपने घर में सिरीज हराने में सफल रही है 2017-18 में सिरीज एक-एक से बराबर छूटी थी तो 2018-19 में अश्टेलिया ने दो एक से जीत हासिल की थी लेकिन वहीं दोस्तों बता दे कि साल 2022 में अश्टेलिया के सामने भारत ने सिरीज जीत दर्ज कर ली है दोस्तों वीडियो को लाइक, सेर, सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्स फार वाचिंग